हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करेंगे एसएमई IPO ANNAPURNA SWADISHT के डे थर्ड SUBSCRIPTION के बारे में। तो दोस्तों आज आखिरी दिन था, कितना SUBSCRIPTION आता हुआ देखने को मिला उसके बारे में तो बात करेंगे करेंगे। allotment के क्या चांसेस रहने वाले हैं इसके बारे में बात करेंगे, क्या करंट ग्रीन मार्केट है, इंपॉर्टेंट डेट्स जो आपको याद रखनी है because allotment की क्या है, लिस्टिंग की क्या है, सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलेगा। तो डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो पूरा देखिएगा। फ्रेंड्स चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगता है तो वीडियो को लाइक करके आप जरूर जाइएगा। तो फ्रेंड्स ANNAPURNA SWADISHT IPO एक SME company backed by Shankar Sharma. Definitely दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इंटरेस्ट तो लोगों का आता हुआ देखने को भरपूर मिला है। आज ये IPO बंद होता हुआ देखने को मिला, जिसका प्राइस बैंड याद रखिएगा सत्तर रुपये। अगर आपने इसमें लगाया तो आपको पता है सेवेंटी रुपीज़ का प्राइस बैंड है। तीस करोड़ का इशू था, देखिए एसएमई इशू है तो डेफिनेटली छोटा सा रहता हुआ देखने को मिलता है। तीस करोड़ का इशू था ये, कुल मिला के तीस पॉइंट पच्चीस करोड़ का। उसमें से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर, अ, एक दो करोड़ के आसपास जो थे वो एंकर पोर्शन ले गए और बाकी का इस प्रकार से आया। लॉट साइज दो हज़ार की। अब अगर आप देखेंगे इस IPO को तो डेफिनेटली SUBSCRIPTION तो बेहद तगड़ा आता हुआ देखने को मिला है। ज़्यादातर दोस्तों एसएमईज IPO में याद रखिएगा कभी भी क्यू आई बीस के लिए कुछ ऑफरिंग नहीं होती है, बट इसमें क्यू आई बीस के लिए भी ऑफरिंग थी, ये इंपॉर्टेंट बात थी एन आई एस के लिए, रिटेलर्स के लिए। दो दिन में कुल मिलाकर 18 टाइम्स दोस्तों ये इशू जो था वो आपको सब्सक्राइब होता हुआ देखने को मिल गया। अब 18 टाइम सब्सक्राइब होना दो दिन के अंदर एक अच्छा देखिए आपको SUBSCRIPTION माना जाता है, राइट। इसमें अगर आप देखेंगे तो रिटेलर्स के द्वारा 45 टाइम्स के लगभग 13.37 टाइम्स आपको देखने को मिलेगा, एन आई एस की तरफ से आता हुआ देखने को मिला पैसा 0.03 टाइम्स आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे क्यू आई बीस, और कुल मिला के 17.78 टाइम्स जो था ये इशू सब्सक्राइब हो गया। बट क्योंकि एसएमई इशू है तो डेफिनेटली SUBSCRIPTION आपको काफ़ी ज़्यादा आता हुआ देखने को मिलता है, क्योंकि इशू छोटा सा है, पैसा लगाने वाले लोग उतने के उतने ही आपको देखने को मिल रहे हैं, राइट। तो इसी लिए दोस्तों जब फाइनल SUBSCRIPTION आता है तो वो बहुत मैसिव आता है। तो अब बात करते हैं सबसे पहले क्यू आई बीस की तरफ से कितना पैसा आता हुआ देखने को मिला। और एक और बात इंपॉर्टेंट है जो याद रखनी है आपको, क्यू आई बीस को सबसे ज़्यादा परसेंटेज ऑफ, अ, कह सकते हैं शेयर्स मिल रहे हैं 49.93, यानी 14.35 करोड़ के। 4 करोड़ के शेयर्स आपको एन आई एस को, यानी कुल मिला के छः, अ, लाख सोलह हज़ार के शेयर्स यहाँ पे आपको मिलते हुए देखने को मिले, छः लाख सोलह हज़ार शेयर्स मिलते हुए देखने को मिले, और यहाँ पे रिटेलर्स को fourteen lakh forty thousand shares मिलते हुए देखने को मिले। सबसे ज़्यादा जो शेयर्स थे वो twenty lakh fifty thousand shares यहाँ पे जो करीबन वर्थ 14.35 करोड़ के थे वो क्यू आई बीस को मिले थे। तो अब बात करें क्यू आई बीस की, तो पहले दिन दोस्तों यहाँ पर क्यू आई बीस की तरफ से पैसा आया नहीं है, दूसरे दिन नहीं आया, तीसरे दिन अगर आप देखेंगे तो क्यू आई बीस ने कुल मिलाकर फाइनल डेट 18.34 टाइम्स इस इशू को भर दिया है। 18.34 टाइम्स भरा है और कह सकते हैं कि यहाँ पे इतना ही अब खत्म होता हुआ देखने को मिलेगा। तो 18 टाइम्स क्या सही है? तो सही है, बिकॉज एन आई एस में अगर आप देखेंगे भरपूर यहाँ पर पैसा आता हुआ देखने को मिला है। एन आई एस ने दोस्तों कुल मिलाकर आज 301 पर टाइम्स, 301 टाइम्स जो है पैसा लगा है, 301 गुना पैसा आपको बढ़ते हुए देखने को मिले। 4 करोड़ का यहाँ पे ऑफर किया गया था, चार इंटू तीन सौ एक आपको देखिए वो देते हुए देखने को मिले, यानी इशू को काफ़ी बढ़िया तरीके से दोस्तों वो बढ़ते हुए देखने को मिले। यानी मांगे थे कुल मिलाकर कंपनी ने 4 करोड़, लेकिन क-, एन ने कुल मिलाकर अगर आप देखेंगे तो 1204 करोड़ रुपए की लिए अप्लाई कर दिया। 1204 करोड़ रुपए टोटल दे दिए बेसिकली कंपनी को। तो अपने आप में देखिए यहाँ पे जो पैसा आता हुआ देखने को मिला है एन की तरफ़ से, वो बहुत ज़्यादा बढ़िया है। बात करते हैं अब रिटेल कैटेगरी की। रिटेल कैटेगरी ने कुल मिलाकर दोस्तों फाइनल डे में 225 टाइम्स, बहुत शानदार 225 टाइम्स दोस्तों आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे इशू भर दिया, रिटेलर्स को 10 करोड़ का ऑफर किया गया था, 225 टाइम्स आपको देखने को मिलेगा। यानी यहाँ पर टोटल मिलाकर जिस प्रकार से 2250 करोड़ के आसपास दोस्तों रिटेलर्स की एप्लीकेशन आती हुई देखने को मिली, एक मैसिव एप्लीकेशन, और SUBSCRIPTION बहुत तगड़ा है। अब इसके अंदर अलॉटमेंट की बात करें तो साफ बात एक है, याद रखिएगा रिटेल इन्वेस्टर्स में एक ही लॉट आप लगा सकते हैं एक पैन कार्ड के साथ, ये बात इंपॉर्टेंट है। तो 225 में से एक जने को ये इशू मिलना बहुत ज़्यादा डेफिनेटली टफ है। तो वही है कि अलॉटमेंट के चांसेस तो बहुत मुश्किल होते हुए देखने को मिलेंगे अगर आपकी किस्मत बहुत ही बहुत अच्छी है तो 225 में से एक जने को ये इशू जो है वो मिलता हुआ देखने को मिलेगा, यानी मुश्किल है। बट डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पर इसी प्रकार से इशू आता हुआ देखने को मिलेगा, अलॉटमेंट आता हुआ देखने को मिलेगा। 225 में से एक जने को जो है वो अलॉटमेंट मिलता हुआ देखने को मिलेगा। एंड फ्रेंड्स जो टोटल SUBSCRIPTION आता हुआ देखने को मिला है इस आईपीओ का, वो आता हुआ देखने को मिला है 133.43 टाइम्स, यानी इस इशू को बहुत बढ़िया SUBSCRIPTION आता हुआ देखने को मिला, जिसमें मेजरली पोर्शन रिटेलर्स एनआईएस के द्वारा भरा गया। क्यूआईबीज ने काफ़ी कम भरा 18.34 टाइम्स, बट ठीक है, बट इशू को एक अच्छा रिस्पॉन्स मिलता हुआ देखने को मिला है, इसके अंदर कोई डाउट नहीं है। 133 टाइम्स भरना दोस्तों कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बहुत अच्छा भरता हुआ देखने को मिला है। और रिटेलर्स के लिए तो 225 टाइम्स यानी 225 में से एक जने को अलॉटमेंट मिलना, ये अपना आप में काफ़ी देखिए किस्मत वाली बात चाहिए। इसमें तो देखिए प्योरली लक है, अगर आपका लक अच्छा होगा तो आपको मिल जाएगा, वरना ठीक है नहीं भी मिले तो। अब यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों इसका कितना ग्रे मार्केट चल रहा है वो उसके बारे में बात करेंगे, उससे पहले डेट्स, बिकॉज आज तो ये इशू बंद होता हुआ देखने को मिल गया है, अब अलॉटमेंट कब आने वाला है इसके ऊपर बात कर लेते हैं। तो इसके इंपॉर्टेंट डेट्स का आप चाहे तो स्क्रीनशॉट भी निकाल सकते हैं। याद रखिएगा आज यहाँ पर बंद होता हुआ देखने को मिला है, तो 22 तारीख ट्वेंटी सेकेंड को दोस्तों इसका अलॉटमेंट जो है वो होता हुआ देखने को मिलेगा, बेसिस ऑफ अलॉटमेंट। 22 तारीख को आपको पता चल जाएगा कि आपको अलॉटमेंट आया नहीं आया। 23 तारीख को याद रखिएगा आपके जो पैसे हैं वो रिफंड आते हुए देखने को मिल जाएंगे। 26 को शेयर्स क्रेडिट हो जाएंगे और 27 को, यानी अगले हफ्ते आप अगले के अगले हफ्ते ये लिस्ट होता हुआ देखने को मिलने वाला है। अगले हफ्ते के लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। बेसिकली ये लिस्ट होता हुआ देखने को मिलने वाला है ट्यूसडे को, ट्वेंटी सेवन्थ को ट्यूसडे, तो ट्यूसडे को लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। ये बात इंपॉर्टेंट है। 22 तारीख यानी आपको दोस्तों जो अलॉटमेंट है वो आता हुआ देखने को मिल जाएगा इसी हफ्ते के अंदर। तो ये एक अच्छी बात देखने को मिल रही है कि ट्वेंटी सेकेंड यानी थर्सडे को अलॉटमेंट आता हुआ देखने को मिल जाएगा। फ्राइडे तक आपके डीमैट में, सॉरी माफ़ करिएगा, मंडे तक डीमैट में शेयर आएंगे, फ्राइडे तक आपके जो पैसे हैं अगर आपको अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो वो आते हुए देखने को मिल जाएंगे। ये बात इंपॉर्टेंट है। तो ये तो दोस्तों बात हो गई इसकी डेट्स की, शेड्यूल जो आता हुआ देखने को मिला था उसमें से इंपॉर्टेंट जो डेट्स है। अब बात करें इसके ग्रे मार्केट की, तो बेसिकली एक फ़ायदा कितना होता हुआ देखने को मिल सकता है ये हम चर्चा कर लेते हैं।
तो दोस्तों देखिए ANNAPURNA स्वादिष्ट का जो अभी ग्रे मार्केट चल रहा है वो अराउंड सिक्सटी नाइन रुपीज़ चल रहा है। आप समझिए सत्तर रुपये का इशू है, sixty nine rupees grey market चलता हुआ देखने को मिल रहा है, यानी मासिव गेन्स मिलते हुए देखने को मिल सकते हैं जिन लोगों ने भी लगाया और जिनको अलॉटमेंट मिल जाता है। आज सिक्सटी नाइन रुपीज़ है, हो सकता है कि थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव देखने को मिले, यहाँ से और बढ़ जाए या थोड़ा बहुत नीचे आ जाए, बट ओवर एंड ऑल फ़ायदा होने के चांसेस जो है वो अनडाउटेडली बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। 92,000 सब्जेक्ट रेट्स है, वो 9200 जरूर दिखा रहा है, बट वो 92,000 है। 9200 सब्जेक्ट रेट्स कैसे हो सकती है वो डेफिनेट समझ नहीं आ सकता, बिकॉज 98% का अगर आपको मुनाफा होता हुआ देखने को मिलता है तो सब्जेक्ट रेट्स 92,000 होगी, ये 9200 गलत दिखा रहा है। बट अच्छी बात क्या है कि देखिए इसको लेकर अभी भी मार्केट में जिस प्रकार का रिस्पॉन्स आता हुआ देखने को मिला, इसके बाद जब अपडेट्स आते हुए देखने को मिलेंगे तो आई थिंक वो बहुत ज़्यादा अच्छे रहेंगे, राइट, वो बहुत बड़े रहते हुए देखने को मिलेंगे। एंड हो सकता है कि यहाँ से जो ग्रे मार्केट है वो और ऊपर चल जाए। और इसी प्रकार से मेरे को देखिए इशू आता हुआ देखने को मिला है। बाकी तो काफ़ी S M Es I P O अच्छे ओपन आपको रहते हुए देखने को मिलता है, बट याद रखिएगा S M Es I P O में अगर आप नहीं लगाते और आप लगाना चाहते तो ये हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड वाले होते हैं, जिसमें रिस्क बहुत होता है, तो अगर लॉस भी होता है तो बहुत अच्छा लॉस होता है और प्रॉफिट भी होता है तो बहुत अच्छा प्रॉफिट हो जाता है। जैसे एक वरेनियम क्लाउड आपको यहाँ पे चलता हुआ देखने को मिल रहा है, कंदार्प डिजी स्मार्ट बीपीओ, तो ये बहुत सारे S M Es I P O है, बट कुछ चुनिंदा S M Es I P O जो देखिए काफ़ी बढ़िया होते हैं जहाँ पर पैसा बनता हुआ देखने को मिलता है, जिसमें से एक ANNAPURNA स्वादिष्ट था जिसके अंदर डेफिनेटली यहाँ पे रिस्पॉन्स जो है वो काफ़ी तगड़ा आता हुआ देखने को मिला है। प्लस मार्केट में जो रेट्स अभी चलते हुए देखने को मिल रहे हैं वो भी काफ़ी पॉजिटिव नजर आ रहे हैं, बट यही कि मिलना बहुत मुश्किल होता है। 225 टाइम देखिए सब्सक्राइब हुआ है, तो आप खुद ही समझ लीजिए कि कितना मुश्किल है आईपीओ आना। तो फ्रेंड्स यही था इस वीडियो में, होप सो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.